नमस्कार दोस्तों, क्लास नाइन्थ, महाराष्टा स्टेट बोर्ड, मैथेमेटिक्स, चप्टर नमबर थ्री, पॉलिनामियल्स नेक्स्ट जो पॉइंट आज हम इस वीडियो में पढ़ने जा रहे हैं, वो है फैक्टर्स ओप पॉलिनामियल्स तो जो पॉलिनामियल्स के फैक्टर्स हैं, वो पढ़ने से पहले हम एक बार समझ लेते हैं कि फैक्टर्स क्या होते हैं, कि समझो एक नमबर हमने ले लिया 15, तो अगर हमने 15 ले लिया, तो 15 के जो फैक्टर्स हैं, फैक्टर्स मतलब जिन भी नमबर्स का मुल्टिप्लिकेश वो 15 के factor हो गए समझो 3 और 5 3 into 5 15 आता है तो 3 और 5 ये दो 15 के factors हो गए अब 3 के कोई और factor या 5 के और कोई factors यहाँ पर नहीं फार्म होते तो 3 into 5 ये हुआ 15 का factorization अब ऐसे ही हमें पॉलिणोमेल का factorization करना है तो जो भी पॉलिणोमेल दिया गया है और उसके हमें factors find करने होते हैं जिससे की उन दो पॉलिणोमेल का multiplication करने के बाद ये पॉलिणोमेल आ जाएगा तो ये दोनों को हम दिये गए पॉलिणोमेल के factors कहते हैं कि सबोच एक monomial दिया गया हो सबच 15xy दिया गया है 15xy के जो factors है वो आएंगे 15 के factors 3 into 5 into xy के factor x into y तो 3 into 5 into x into y 3, 5, x, y यह 15xy के factors हो गए अब हमें quadratic polynomial के factors find करने हैं तो उसका एक rule है general वो हमें पहले समझना है फिर उसके बाद हम practice 3.6 के questions solve करेंगे practice 3.5 के questions कुछ अगर रहे गए हो तो आप मुझे बता सकते हैं कि जो questions रह चुके हैं उनको solve करना है तो आप मुझे comment दोरा बता सकते हैं comment में और class 7th, class 8th, class 9th और 10th के straight board के syllabus के मैंने maths के सभी जो वीडियोज हैं वो upload YouTube पे किये हैं 10th के और 9th के कुछ वीडियोज हैं जो अभी upload होने बाकी हैं लेकिन 8th और 7th class के पूरे वीडियोज अपलोड हो चुके हैं तो आप यह जो वीडियोज हैं उनको like करें, share करें और bell icon प्रेस करें जिससे के आपको आने वाले हर वीडियो के notifications मिल जाएं और यही वीडियो अगर आपको और चाप्टर पे देखना है तो आप search करिए मेरा नाम लिखिए महेश वलांडे और उसके बाद अपने class का नाम लिखिए और YouTube पे search कीजिए उस class की जो पूरी playlist है वो आपको मिल जाएगी और उस playlist में जितने भी वीडियो हैं वो आप सभी देख सकते हैं जैसे कि suppose आप class 9 में हैं तो महेश वलांडे class 9 ऐसा search करिए आपको class 9 के सभी वीडियो की playlist मिल जाएगी और फिर उसके बाद वो आप वीडियो देख सकते हैं और अपने कोई दोस्त रिष्टेदार भाई बहन जो भी आपके पहचान के मित्र हो उन्हें आप यह जो वीडियो हैं वो सेंड कर सकते हैं जिससे कि यह उनकी link जो है वो सेंड कर सकते हैं जिससे कि वो भी यह जो वीडियो हैं वो देख सके हैं तो चलिए हम factors जो है quadratic equation के देख लगते हैं सुपोज एक quadratic polynomial है 3x square minus 2x minus 8 तो अगर हमें इस quadratic polynomial के factors find करना है एक quadratic polynomial है अब देखे quadratic polynomial का एक general format होता है वो होता है ax square plus bx plus c जहाँ पर variable x होगा और a b c constant होगे अब यहाँ पर देखे x variable है और 3 minus 2 और minus 8 यह variables है sorry constant है और यहाँ पर जो x है x की जगह पर y भी हो सकता है variable z भी हो सकता है कोई और variable हो सकता है जिससे की ym हो yn हो ऐसे variables हो सकते हैं तो जो variable का square है यहाँ पर x variable का square उसका जो coefficient है वो a होगा तो यहाँ पर a की value 3 होगी बी की जो value है वो होगी यहाँ पर minus 2 और c की जो value है minus 8 होगी constant value minus 8 तो यहाँ पर हमें एक rule समझना है a और c का multiplication करिए और a c यहाँ पर एक number लिखिए और जो b की value है वो b यहाँ पर नीचे की यहाँ पर value लिखिए नीचे दो values यहाँ पर लिखना है a और c का multiplication और b लिखना है अब हमें दो values ऐसी find करनी है जिनका multiplication a c के बराबर हो और जिनकी addition या subtraction b के बराबर हो तो इसे चलिए हम example में यहाँ पर समझ लेते हैं a और c का multiplication minus 8 into 3 minus 24 और b की value minus 2 अब ऐसे दो number समय find करने हैं जिनका multiplication minus 24 हो और addition या subtraction minus 2 हो अब ऐसे pairs कोंसी है 12 और 2 12 तो जा 24 अब 12 और 2 का multiplication तो 24 आता है लेकिन इन दोनों की addition 14 हमें minus 2 चाहिए subtraction 12 minus 2 10 आता है तो यह pair हमें नहीं लेनी है तो दूसरी pair चेक करना है suppose 3 8 जा 24 तो 3 8 जा 24 आता है तो 3 और 8 की addition 2 नहीं आएगी subtraction भी 2 नहीं आएगा तो 6 और 4 next pair है 6 से 4 minus करने के बाद 2 आता है और 6 को 4 से multiply करने के बाद 24 आता है तो यह pair जो है वो हमें जो pair चाहिए वो हो सकती है लेकिन multiplication negative है और इनका subtraction भी negative है तो इन दोनों में subtraction होना चाहिए और multiplication का sign negative होना चाहिए तो दोनों में से एक number negative होना चाहिए अब आप मुझे बता सकते हैं कौन सा number negative हो सकता है comment में लिख सकते हैं 4 या 6 तो जो greater number है वो हमें negative लिखना है minus 6 क्योंकि subtraction करने के बाद greater number का sign subtraction को आएगा तो 6 का sign minus और जो 4 होगा 4 का sign plus होगा अब देखिए चेक करके multiply करिए minus into plus minus 6 for the 24 minus 24 minus into plus minus सरी अब subtraction होगा तो minus 6 plus 4 अलग-अलग sign है तो सब्रेक्शन होगा 6 से 4 minus करिए 2 greater number का sign minus तो जो हमें दो numbers यहां पर मिल चुके हैं उन्हें लेकर हमें क्या करना है देखिए जो middle term होती है यहां पर उस middle term को हमें split करना होता है तो यह split कैसे करना है देखिए 3x square minus 2x को हमें लिखना है minus 6x अब इन दोनों के साथ x लिखना है यहां का जो variable है वो इन दोनों numbers के साथ लिखना है तो minus 6x और plus 4x और minus 8 अब इन दोनों को और इन दोनों को एक एक group बनाना है और इन में हमें factorization करना है तो कैसे factorization होगा देखिए 3x square minus 6x तो इन में हमें common value find करनी है तो 3 और 6 दोनों को 3 से divide होगा जो भी numbers यहां पर दिये गए हो उन दोनों numbers को greatest number से जिस greatest number से divide होता है वो हमें common लेना है तो यहां पर 3 से divide होगा तो 3 common लेना है और x square और x में से x common लेना है x square और x दोनों को x से divide होता है तो इसलिए हमने x common लिया है अब 3x से इन दोनों को divide करके जो भी quotient आता है वो यहां पर लिखना है तो 3x square को अगर हम 3x से divide करते हैं तो 3 3 cancel x square का 1x और यहां का 1x cancel तो यहां पर 1x रहेगा फिर minus divided by plus minus 6 को 3 से divide करने के बाद 3 to the 6 x x cancel यह bracket close अब इन दोनों में एक value प्लस अगर यहां का third term का sign प्लस होता है तो प्लस माइनस होता है तो माइनस हमें common लेना है तो प्लस अगर है तो प्लस common ले लिजे 4 और 8 को 4 से divide होता है x यहां पर है x यहां पर नहीं है तो x को common नहीं लेना है तो 4 common लेने के बाद 4 x को 4 से divide करने के बाद 4 4 cancel यहां पर आ जाएगा x minus 8 को plus 4 से divide करना है तो minus divided by plus minus 4 to the 8 अब x minus 2 और यहां का x minus 2 यह दोनों हमें common लेने है देखिए यह पूरा bracket common लेना है x minus 2 तो x minus 2 bracket common लेने के बाद यहां पर रहेगा 3 x और यहां पर रहेगा plus 4 तो यह जो दो polynomials आ चुके हैं x minus 2 और 3 x plus 4 यह दो हमें जो polynomial दिया गया है उस polynomial के factors हो गए तो चलिए हम practice at 3.60 के कुछ question solve कर लेते हैं और और कुछ एक type ऐ factorization of polynomials reducible in the form of ax curve plus bx plus c वहाँ पर हमें substitution करके x square plus bx plus c के form में जो यहां का x square plus bx plus c form है उस form में polynomial को convert करना होता है तो वो हम आगे solve करेंगे पहले हम quadratic polynomials के factors find करेंगे practice at 3.6 question number 1 find the factors of the polynomials given below नीचे देगे polynomials के factor find करिए अब यहां पर जो polynomial दिया गया है उस polynomial में जो variable है वो है x x का square और x की power 1 तो यह quadratic polynomial है अगर highest power variable की 2 है तो वो quadratic polynomial होता है तो quadratic polynomial में हम a, b, c अब देखिए a की value 2 b की value x का coefficient कुछ भी नहीं है मतलब plus 1 होता है तो plus है यहां पर 1 plus 1 और c की value minus 1 तो इन दोनों का हमें multiplication करना है तो plus 2 into minus 1 यह हो जाएगा minus 2 और x का coefficient plus 1 तो हमें ऐसे दो numbers लेने हैं जिनका multiplication minus 2 हो और उन दो numbers की addition या subtraction plus 1 हो तो ऐसे दो numbers आप comment में लिख सकते हैं तुरंत वीडियो को पाज करिए और comment में आप यह numbers लिखिए और फिर बाद में चेक करिए आपका answer क्या आता है देखे सबसे पहले हमें find करना है जिन दो numbers का multiplication 2 आता है तो इसी एक ही pair है जिनका multiplication 2 आता है और वो है 2 वन्जा 2 अब प्रशना आता है कि sign क्या ले multiplication को negative sign है और जो addition या subtraction होगी उसको plus sign है तो two number one से greater है यह smaller है तो हमें subtraction ही करना होगा तो subtraction होने के लिए दोनो number का sign अलग-अलग होना चाहिए और multiplication का sign negative है तो भी दोनों का sign अलग-अलग होना चाहिए और subtraction को sign प्लस है क्योंकि one subtraction आने चाहिए और one का sign प्लस है तो greater number को sign प्लस होगा smaller को minus होगा और plus into minus minus two into one two two minus one plus one अब यह जो दो number से इनको हमें middle term का जो variable है एक्स उसके साथ लिखना है तो यह कैसे लिखना है देखिए two x square one x को लिखना है plus two x minus one x minus one अब हमें यहां पे दो-दो के पेर बनाने है इनमें और इनमें common लेना है two और two यहां two common होगा x square और x को x से divide होगा अब two two cancel एक square का एक x हमने common लिया है तो यहां पे एक x रहेगा plus divided by plus plus two common two cancel x common x cancel यहां पे one x one जा एक्स अब minus x minus one से हमें minus one common लेना है जो भी third term का sign हो वो हमें आगे यहां पे common लेना होता है minus common लेना है और देखे x और one दोनों को किसी भी number से divide नहीं होता है कोई भी number से अगर divide नहीं होता तो हमें one common लेना है तो minus one अगर हम common लेते हैं तो sign change होता है तो हमें दोनों terms का sign change करना है तो minus x का sign plus x होगा और minus one का sign plus one होगा अब यहां पे bracket x plus one यहां पे भी bracket x plus one तो हमें यह bracket ही common लेना है x plus one तो यहां का x plus one bracket common लेने के बाद यहां पे 2x रहेगा और यहां का bracket x plus one common लेने के बाद यहां पे minus one रहेगा तो x plus one 2x minus one यह दो तिये गे परलिनोमे इसके factor होगे question number 2 question देखे 2m square plus 5m minus 3 यह quadratic परला मेल है तो हमें इसके factor find करने है तो a की value 2 है और c की value minus 3 है तो plus into minus minus 2 into 3 6 और b की value plus 1 sorry plus 5 यहाँ पे plus 5 लिखना है अब हमें ऐसे दो numbers find करने है जिनका multiplication minus 6 और addition या subtraction 5 हो तो 6 जिनका multiplication आता है वो numbers है 2 और 3 और दूसरी पे रहे 6 into 1 अगर हम 2 और 3 लेते हैं तो देखें multiplication negative आना चाहिए तो 2 और 3 में से अगर दोनों number में से एक number हम negative ले तो समझो minus 3 और plus 2 ले और multiply करता है तो plus into minus minus 2 into 3 6 होगा लेकिन इनका subtraction 5 नहीं होगा तो हमें 2 और 3 नहीं लेना है तो हमें लेना होगा 6 और 1 तो 6 और 1 में देखे प्लस into plus plus multiplication negative होना चाहिए तो दोनों में से एक number negative होना चाहिए अब जो उनका subtraction है 6 में से 1 minus करने के बाद 5 होगा तो जो subtraction है उसे positive sign है तो greater number का sign positive smaller number का sign negative तो देखें आब प्लस into minus minus 6 1 जा 6 6 minus 1 प्लस 5 तो जो middle term है 5 यम अब variable यम है तो इन दो numbers के साथ हमें यम लेना है तो यह होगा 2 यम square प्लस 5 यम का हमें लेना है प्लस 6 यम 6 का sign प्लस लेना है और minus 1 यम minus 3 अब जो first दो terms और last दो terms है इन में common लेना है तो 2 और six 2 common यम square और यम में यम common 2 और six को 2 c divide होगा तो 2 common यम square और यम को यम c drive होगा तो यम common 2 common लेने के बाद 2 cancel यम square को यम c divide करने के बाद यम रहेगा यहां पर ym square में 2 ym है 1 ym common 1 ym यहां पर रहेगा plus 2 से 6 को divide करना है 2 3 0 6 ym ym cancel अब यहां पर negative term है तो negative common ym का coefficient 1 है यहां पर 3 है 1 और 3 में से 3 common sorry 1 common होगा क्योंकि 1 और 3 को कोई भी 1 number चोड़के किसी number से divide नहीं होगा तो minus 1 अगर जब भी हम common लेते हैं तो sine change होता है तो minus ym का यहां पर होगा plus ym और minus 3 का होगा plus 3 अब यहां पर bracket ym plus 3 यहां पर भी bracket ym plus 3 तो हमें bracket ym plus 3 को common लेना है तो यहां पर रहेगा 2 ym और यहां पर रहेगा minus 1 तो ym plus 3 2 ym minus 1 यह दो जो हैं वो दिएगे polynomial के factors होगे अब इसके बाद जो question number 3, 4 और 5 6 है 6 question है question number 1 में तो वो हम आगे आने वाले next video में solve करेंगे तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद